आप सभी को मेरा नमस्कार, मैं हूं ऋषभ प्रसाद, Aapki Manzil के सफर में आपका फिर से स्वागत करता हूं। तो आज हम देखेंगे geographical perspective on selective issues and problems का जितनी भी इंपॉर्टेंट MCQs है उनके बारे में। चैप्टर का हमने अच्छे से डिस्कस कर लिया, इनके क्वेश्चनों के बारे में अच्छे से देख लिया। अब इसके इंपॉर्टेंट MCQs के बारे में देखेंगे, क्योंकि ये MCQs जो है अब बहुत इंपॉर्टेंट हो गए हैं आपके न्यू सिलेबस के हिसाब से। तो बहुत कुछ जानने के लिए, बहुत कुछ सीखने के लिए है, आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें Aapki Manzil. तो which of the following disease is caused by the water pollution. तो वाटर पोल्यूशन के कारण कौन सी बीमारी होता है, इसके बारे में हमें जानना जरूरी है। पहला है आपका कंजक्टिवाइटिस। इसका मतलब होता है जब आपके आई में कोई प्रॉब्लम हो, आपके आई बॉल में कोई प्रॉब्लम हो, तो उसे हम कंजक्टिवाइटिस बोलते हैं। नेक्स्ट आ जाता है डायरिया। डायरिया का मतलब पता ही है आपको, लूज मोशन। थर्ड नंबर आता है आपका रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन। ये आपका जब होता है जब थ्रोट में कोई प्रॉब्लम हो जाए या आपको आ, गले में कोई प्रॉब्लम हो, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के कारण होता है। और चौथा आ जाता है ब्रोंकाइटिस। ब्रोंकाइटिस का मतलब होता है जब आपको बहुत बैड तरीके से कफ हुआ है। तो इसमें से कौन से पॉल्यूटेड वाटर के कारण होता है या वाटर पोल्यूशन के कारण, आप बताइए। तो वेरी गुड, डायरिया इसका आंसर होगा, क्योंकि डायरिया अगर आप गलत गंदा पानी पीते हैं तो ही आपका पेट खराब होगा। तो डायरिया है क्या हो गया आपका, पॉल्यूटेड वाटर के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, which of the following is not the source of noise pollution. इनमें चारों में से ऐसा कौन सा नहीं है जो सोर्स नहीं है नॉइस पोल्यूशन का। नॉट लिखा है, इसको ध्यान से देखिएगा नॉट चीज को। तो इसमें से किससे नॉइस पोल्यूशन नहीं होता है? Use of pesticides, aircraft, automobiles या फैक्ट्रीज, किससे नहीं होता है नॉइस? तो एकदम जाहिर सी बात है, पेस्टिसाइड्स का यूज करने से जो खेत में हम डालते हैं इससे नॉइस पोल्यूशन नहीं होगा। तो use of pesticide is the right answer. Now come to the next question, which of the following is not the source of water pollution. Same इसमें पूछा कि वाटर पोल्यूशन का कौन सा सोर्स नहीं है, नॉट नहीं है। तो सबसे पहले देख लेते हैं क्या है हमारा सीवेज डिस्पोजल, मतलब कि हम आ, गंदे गंदे पानी को जो फैक्ट्री वैक्ट्री से निकल रहा है उसको हम ट्रीटमेंट करते हैं बायोलॉजिकल तरीके से, उसमें कुछ बैक्टीरियाज को डाल के इस तरीके से। तो सी सीवेज डिस्पोजल से भी वाटर पोल्यूशन होता है। अर्बन रन ऑफ, अर्बन से जितने भी कचरे वचरे निकलते हैं तो उनसे भी वाटर पोल्यूशन होता है। ऑटोमोबाइल, जो हमारा गाड़ी उड़ी चल रहे हैं। और चौथा आ जाता है toxic effluents from industry, industry से जो गंदा चीजों निकल रहे हैं, तो किससे वाटर पोल्यूशन नहीं होता? नॉर्मल सी बात है, ऑटोमोबाइल से कोई वाटर पोल्यूशन नहीं होता। नॉइज पोल्यूशन हो सकता है, एयर पोल्यूशन हो सकता है, लेकिन वाटर पोल्यूशन नहीं होगा। तो the right answer is automobile. Now next question, push और पुल फैक्टर आर रिस्पॉन्सिबल फॉर. ये दो जो है पुश और पुल, ये किस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है? माइग्रेशन के लिए, लैंड डिग्रेडेशन के लिए, स्लम्स के लिए या एयर पोल्यूशन के लिए? किस चीज के लिए पुश और पुल? तो ये माइग्रेशन के लिए। जब कोई लोग कहीं से एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो उसका मेन रीजन होता है पुश या पुल फैक्टर, वहां के अपॉर्चुनिटीज कैसे हैं और अपॉर्चुनिटीज कैसे नहीं है। जिस जगह से खराब होगा वो पुश फैक्टर काम करेगा और जहां पे अच्छा होगा वो पुल फैक्टर, वहां पे प्लस माइग्रेंट, बाहर से माइग्रेशन आएंगे। तो ये migration is the right answer. Now come to the next question. By 2050 how much of the total population is expected to live in the cities. लगभग 2050 तक वर्ल्ड का कितना पॉपुलेशन जो है वो अर्बन पॉपुलेशन होगा, कितने होंगे? One third population, two third population, total population क्या अर्बन पॉपुलेशन होगा या कोई चेंज नहीं होगा, जितना अभी अर्बन पॉपुलेशन है उतना ही होगा। तो टू थर्ड पॉपुलेशन जो है देश के, ये क्या होंगे, अर्बन पॉपुलेशन में कन्वर्ट हो जाएंगे। अभी कम है लेकिन ये टू थर्ड नाइनटीन फिफ्टी आते आते टू थर्ड हो जाएंगे। चलिए आगे देखते हैं। Which of the following place is the role model for ecological restoration. तो इकोलॉजिकल रेस्टोरेशन मतलब जहां पे हमने इकोलॉजी को खराब कर दिया है या किसी तरीके से नेचुरल तरीके से इकोलॉजी खराब हो गया, चाहे वो फ्लड हो सकता है या माइनिंग वाइनिंग के थ्रू खराब हो गया, तो उसमें किस तरीके से हम फिर से पूरे चीजों को अच्छे से सेटअप कर पाएंगे या प्लांट व्लांट सब चीज वहां पे सही हो जाएगा, तो कौन सा जगह है? क्या वो धारावी है, तलचर है, दौराला है या माहिम है, कौन सा है? The right answer is Daurala. Daurala जो एक मेरठ का एक शहर है यूपी का, कहाँ का है? मेरठ, याद रखिएगा, M double E R U T, Meerut का है जो यूपी में है। इसको हम क्या कर सकते हैं, इकोलॉजिकल रेस्टोरेशन के लिए सबसे बेस्ट जगह भी है, ठीक है, जहाँ पे काम चल भी रहा है। तो हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which one of the following place is the Asia's largest slum. Asia का जो सबसे बड़ा स्लम है कौन सा है? वो धारावी है, तलचर है, झबुआ है या माहिम है? इन चारों में से कौन सा है? नाम तो आपने सुना ही होगा। तो ये नाम है आपका धारावी। ये एशिया का सबसे बड़ा स्लम है और इंडिया का भी सबसे बड़ा है स्लम है, ठीक है, याद रखिएगा। As per 2011 census Indian rural population, 2011 में जो सेंसस हुआ था उसमें रूरल पॉपुलेशन इंडिया का कितना है? तो हर 10 साल में होता है। नेक्स्ट जो होने वाला है ये 2021 में होगा। कब होगा? 2021 में, मतलब इसी साल होगा, ठीक है। तो एशिया का जो सॉरी इंडिया का जो रूरल पॉपुलेशन है वो कितना है? तो वो है 68%। कितना है? 68%। इसको अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद हम देख लेते हैं which of the following river is highly polluted. इन चारों में से कौन सा रिवर जो है सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड है इन चारों में से? ब्रह्मपुत्रा, सतलुज, यमुना या गोदावरी, कौन सा है? यमुना जो है सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड रिवर है, दिल्ली के पास ये सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड रहता है।
Which one of the following is the cause of acid rain? इन चारों में से आपको बताना है कि एसिड रेन के लिए कौन सा पोल्यूशन रिस्पॉन्सिबल है। क्या वो वाटर पोल्यूशन है जिससे एसिड रेन होता है, लैंड पोल्यूशन के कारण होता है, नॉइस पोल्यूशन के कारण होता है, या एयर पोल्यूशन के कारण होता है, कौन सा? तो बताइए चारों में से कौन सा है। तो इसका राइट आंसर है एयर पोल्यूशन के कारण। हवा में जो डस्ट रहते हैं या जो केमिकल्स रहते हैं वो क्या होते हैं, रेन वाटर के साथ मिलके एसिड रेन करते हैं। तो air pollution is responsible for air acid rain. Okay, आपको कैसा लग रहा है Video आप ज़रूर कमेंट करें, क्योंकि आपका कमेंट ही है जो मेरे लिए एक इंस्पिरेशन का काम करता है। ठीक है, तो ज़रूर बताएं। कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो भी ज़रूर आप बताएं। नेक्स्ट हम देखते हैं झबुआ एमपी इज, तो झबुआ कहाँ एक प्लेस है, एमपी का है, is largely inhabited by which of the following tribal group. तो वहाँ कौन सा ट्राइबल ग्रुप रहता है ये आपको बताना है। क्या वहाँ संथाली रहते हैं, या भील्स रहते हैं, या गोंडा रहते हैं, या मुंडा रहते हैं, कौन रहते हैं? तो ये मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे कौन रहते हैं, भील्स रहते हैं, याद रखिएगा। नोट डाउन कर लीजिए। जितने भी मैं MCQ कराता हूँ आप नोट डाउन जरूर करते चलिए, नहीं तो समय के साथ आप इन चीज़ों को भूल जाइएगा। तो देखने के साथ साथ इंपॉर्टेंट पॉइंटों को नोट डाउन करते हुए चलिए। Which one of the following is the polluted street of Ganga river? तो गंगा जो रिवर बहती है इनमें से कौन सा जगह है जहाँ पे सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड ये होता है? ठीक है, तो कौन सा जगह में, मथुरा एंड आगरा में, या डाउन स्ट्रीम ऑफ कानपुर में, कानपुर से बहते हुए आगे की तरफ जब वो निकलती है, या बोथ ऑफ दिस में, या दोनों में से किसी में नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा डाउन स्ट्रीम ऑफ कानपुर। कानपुर में ये सबसे ज़्यादा क्या होती है, पॉल्यूट होती है। Which stretch of Yamuna river is most polluted? कौन सा स्ट्रीच जो है जो सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड है? Delhi to Etawah, Meerut and Agra, ये दोनों, या नन ऑफ दिस, या इन दोनों में से कोई नहीं। तो यमुना जो सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड होता है वो दिल्ली टू इटावा के जगह प्लेस में सबसे ज़्यादा क्या होता है, पॉल्यूटेड होता है। तो इस चीज़ को अच्छे से याद रखिएगा। Jhabua is inhabited by which tribal group? Oh sorry, ये रिपीट हो गया क्वेश्चन आपका, इसमें भील्स होगा, अभी है मैंने कराया। Jhabua district is situated in which state? अभी मैंने आपको बताया कि ये झबुआ जो है डिस्ट्रिक्ट ये किस स्टेट में है, बताइए जल्दी से। यूपी, एमपी, वेस्ट बंगाल या गुजरात, किसमें? इसका राइट आंसर होगा MP. Okay, the Swachh Bharat Mission SBM is a part of. तो स्वच्छ भारत मिशन के ऊपर मैंने आपको एक डेडिकेटेड Video बना दिया था, उसे आप जरूर देखें। ठीक है, उसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो भी आपको चाहिए मैंने उस Video में सब करा दिया, प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं इनका इसका लिंक अटैच कर दूंगा। साथ में जितने भी मैंने प्रैक्टिकल के क्वेश्चन है जो Geography में आ सकते हैं, मैंने उन सारे पे वीडियोस बनाए हैं। वाइवा के क्वेश्चन क्या क्या आ सकते हैं तो आप ज़रूर प्लेलिस्ट में जाए देखें, क्योंकि मैंने आपके लिए ही इतनी मेहनत से उन चीज़ों को एक जगहों पे लाने का प्रयत्न किया है। अगर आप देखें, आप कमेंट करें तो मुझे अच्छा लगेगा। ठीक है, इज अ पार्ट ऑफ, तो Swachh Bharat Mission is a part किस चीज़ का ये पार्ट है, इस फिल इन द ब्लैंक्स को भरिए। क्या ये रूरल रिन्यूएबल मिशन है या अर्बन रिन्यूएबल मिशन है, या दोनों रूरल अर्बन है, या नन ऑफ, इनमें से कोई नहीं है।
चलिए जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए कौन सा होगा इसका आंसर। तो इसका आंसर होगा ये क्या है, एक अर्बन रिन्यूएबल मिशन, मिशन है कि जितने भी अर्बन इलाका में गंदगी है, कचरे हैं, उन सारी चीजों को साफ सुथरा किया जाए। तो Swachh Bharat mission S B M. Next question अपना देखते हैं, which one of the following is not the objective of Namami Ganga project. इन चारों में से कौन सा ऐसा एक पॉइंट है जो ऑब्जेक्टिव नहीं है नमामि गंगा प्रोग्राम का। चलिए चारों को देखते हैं तब समझेंगे कि कौन सा इसमें से नहीं है। तो developing sewage treatment system in town, माफ कीजिएगा यहाँ सीवेज का स्पेलिंग गलती आया है, सीवेज, तो सीवेज ट्रीटमेंट इन टाउन माने जितने भी गंदे पानी उनी नाला वाला से निकल रहे हैं उनको क्या करें, उनका ट्रीटमेंट करके उनको अच्छे से चेक, माने उनको बैक्टीरियल थ्रू से जितने कचरा वचरा उसमें उसको अलग करके सिर्फ साफ पानी को ही नदी में जाने दे। Monitoring of industrial effluents, industry से जितना भी गंदा निकल रहा है कचरा उनको हम उसके ऊपर मॉनिटरिंग करें, ऐसा ना कि वो सारे कचरे को रिवर में डंप कर दे। क्लीनिंग द रिवर सरफेस, जो रिवर का सरफेस है उसको साफ किया जाए। या deforestation in the bank of river Ganga, Ganga river के बैंक में माने उनके किनारों में पेड़ की कटाई की जाए। तो इन चारों में से कौन सा नहीं होगा आप सुन के ही बता सकते हैं। तो deforestation in the bank of river Ganga, Ganga river के दोनों तरफ पेड़ को ना काटा जाए, डिफॉरेस्टेशन ना वहां बल्कि एफॉरेस्टेशन किया जाएगा। इस प्लानिंग के या इस प्रोग्राम के मुताबिक यहाँ पे डिफॉरेस्टेशन नहीं बल्कि यहाँ पे एफॉरेस्टेशन होगा। इसका राइट आंसर है आंसर डी। इस चैप्टर से बहुत ज़्यादा एमसीक्यूज इंपॉर्टेंट नहीं थे, जितने थे मैंने आपको यहाँ तक कि 17 क्वेश्चन तक ही एंड करा दिया है। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन दूँ आपका टाइम वेस्ट हो, ऐसा नहीं, जो इंपॉर्टेंट है मैं आपको करवाते चला जा रहा हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही था। अगर आपको Video पसंद आया हो तो लाइक बटन को ज़रूर प्रेस करें, SUBSCRIBE करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जैसे कि मैं इन सारे वीडियोस को आप तक ला सकूँ। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। अपने अगले Video में मिलते हैं, तब तक जय हिंद, जय भारत।